और आप मेरे पीछे देख सकते हैं यह है border और उस पार जो ground है वो है बंगलादेश यह इंडिया यह बंगलादेश मैन्यू कोल के देखा मैंने पॉर्क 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 एशिया के cleanest village मैलिनॉंग में एक night गुजारने के बाद में हमें निकलना था डौकी के लिए डौकी में हैं दो tourist sport जिसमें एक है बंगलादेश बॉडर और दूसरा है उन्गोट रिवर उन्गोट रिवर को माना जाता है कि सबसे clean रिवर है एशिया की और इसका पानी इतना साफ होता है सरदियों में कि 10 फिट तक आप जमीन देख सकते हैं इसके नीचे तक तो हम बस इसी चाहत में और इसी excitement के साथ निकल पड़े आगे के सफर के लिए नौँ वी एर गोईंग तो डौकी और इनको थेंक बोलने का ताइम आ गया है हम यहां हमिस्ते में रुके थे बड़ अच्छे लोग है मैंने इंसे जो समने देख रहे हैं आप मेरे मैंने इन से बात भी किये और जाना है यहां के बारे में विलेज के बारे में लोगों के तो बहुत अच्छा लगा, तुभारे मिलेंगे इंसे, चलते हैं डॉकी और फिर उसके बाद निकलीगे हम गाद वी अगज़ दो है, तेंक यू, तेंक यू, तेंक यू आपर एक इसमूर्ट, तो देखें हम उन बच्चों को अज़ देखें क्या क्या है तुम राजिष्थान अरियाना या फिर नौट साइड के हो और तुम रोटियां काते हो, तो यार यह जो रोटियों की तलब है ना, तुमें तोडने वाली है यह यह वही राइस में लगा, रोटि ने मिलेगा? और अभी मैली नौंग सम वापस आते डाइम, अभी डॉकी जा रहे है, और डॉकी के पास में पढ़ती है, बंगलादेश बॉरडर, तो मैं हूँ अभी बंगलादेश बॉरडर के पास में, और आप मेरे पीछे देख सकते हैं, यह है बॉरडर, और उस पार जो और डॉकी यहां से ना भी 15 क्लो मेटर के असपास और रहा गया, और अभी मुझे यहां पर एक वाटरफॉल मिला है, बंगलादीला वाटरफॉल, तो चलिए देखते हैं उसे, देखो आप, वाटरफॉल देखो आप, और अवाद सुनो उसकी और खत्रा देखो आप, ऐसा लग रहा है, मानों किसी ने डैम फोल दिया हूँ, यह देखो आप, स्पीड देखो इस वाटरफॉल का, कुकुम्बर कितने का दिया, कुकुम्बर, 30, 1,20, काट मैं अभी हम आ चुके हैं बंगलादेश बॉर्डर पर और यहां से गाडियां या फिर आप कहें कि ट्रक वगेरा व्यापार के लिए, यहां से यह बॉर्डर पार करते हैं, यह बॉर्डर एरिया, अभी मैं खड़ा करेंगे, इस पार यह है हमारे इंडिया की दर्थी, और उधर आप सामने देख सकते हैं, वो है इंडिया का जंडा, इधर यह है इंडिया का जंडा, और इधर आप देखो, इधर दिखो, और इधर है यह बंगलादेश का जंडा, और यहां पर है यह बॉर्डर लाइन, ज अभी मैं हूँ दॉकी में और मैं खड़ा हूँ अभी इंडिया की सबसे क्लीन एस रिवर पर लेकिन अभी यहां पर यह क्लीन रिवर थोड़ा मठमैली हो रही है मिट्टी के रंग से क्योंकि मॉंसून सीजन चल रहा है देख रहे हैं यहां पर यह है उम गोट रिवर और य इपने होती है जो आपने वीडियो देखे होंगे घ्रिय्द में जो विढियो कि जो पानी इसके नीचे तक का जो पत्थर है वो दिखते हैं इतना साफ पानी होता है इसका जब मौंशुन सीजन exhibजन वे विंठर सीजन में लेकिन अभी जो इसका पानी है वो थोड़ा मत्मेल और अभी कलर मिट्टी का है क्योंकि वाटर कॉल बहुत ज्यादा आ रहे है बारिश हो रही है तो इस वज़े से यह अभी क्लीन नहीं है वरना यह इतनी सुंदर रिवर है ना क्या ही बता हूं आपको और अभी देखो इसके आप प्यारे प्यारे शॉट मांजू सीजन में कै हुआ है अगो हुआ है कर दो भी म हम जा हरे नीचे यहां जहां से वोटिंग स्टार्ट होती है और वाटर minority नीवन आते हैं और इस रिवर में जार्व मिलते हैं ए से इस ढर नीचे एक बार नीचे चल के देखते हैं यह वैसी इस इडिया है जैसी हमें डबल डबल रूट ब्रीज को मिलीती हुआ और रिवर देखो आप इंडिया की सबसे बैस्ट और सबसे क्लीन रिवर जिसमें पानी ना आपको नीचे तक दिखता है और यहां पर अभी वोटिंग हो रही है अभी जो यह मेरे पीछे बोट वाला था वो कह रहा था कि वोटिंग करोगे गया हम को भी वोटिंग करनी नही यहां गाले चन्वान टोर फिरस विंटर सीजन में दीखेंगहें इसका क्लीन पानी क्योंकि इंडिया की सबसे क्लीन रिवर्स में किना जाता है इसको और यहां कि यहलुछ तक भी पत्तर दिखते हैं इतनी क्लीन रिवर है और बाकी बोतिंग के लिए अभी जब वहां कर ह जयाता है बोट वाले उसके बाद आप सामने देखो जढ़ने देखो मेरे सामने इस तरीकी का व्यू इस रिवर का व्यूव ऐसा लगता है कि मानों आप किसी दूसरे देश में आ गया हो और किसी प्यारे तरीके से बोट चल दिया और ये बोट भी नहीं यहां पर डीजल से चलने वाली बोटे नहीं है, सिर्फ ये जो है लकडी की बोटे हैं, जिन से क्या है कि पॉलुशन कम फैलता है और ये रिवर साफ रहती है, तो वहां तक भी पानी क्लियर दिखता है और नीचे का दिखता है, तो मुझे लश्ग्रीन एक व्यू दिखाई दिया, और जैसे कासी मैदान के अंदर जाते है तो ऐसा व्यू है और ये व्यू ना कश्मीर वैली से कम नहीं है किसी भी तरही के लिए, देखो तुम इसमी को तो राइट ना अभी हम आ गए हैं दोकी जोवाई वाले रास्ते पर और यहां पर है एक वाटरपॉल, बहुत ही सुन्दर वाटरपॉल जिसका नाम है, फीफी वाटरपॉल और काफी अच्छा और काफी फेमस वाटरपॉल है तो हम अभी उस साइड ही जा रहे हैं और यह सब मुस्किलों का सामना करते हुए हम पहुचे कुछ चाम के बच्चुक है साड़े च्छै और हम अभी आ रहे हैं फीफी वाटरपॉल से और चारों तरफ अंदेरा और बहुत ही खतर नामना करते हैं पहुचे कुछे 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 तो चारों तरफ बादल और बारिश कभी भी हो सकती है तो चलिए मिलते हैं अम अगले दिन में अब ढूंडते हैं हमारे रहने का ठिकाना खाने का ठिकाना गुट नाइट अब बिलु हैवन रेश्टोरेंट है तो सब्सक्राइब के नॉन वे जाया था यह मार्केट अबूरा इधर होगा कुछ स्वीट संटी टी टी एन स्वीट यह रहा लॉज है ना इंडियन्स फूड एंड चाइनीज फूड वाओ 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 वाइस अवेलेबल हैर प्राइर में प्राम्लम होगगा मरता है क्या है हैलो मैं हूँ अभी जोवाई में और जोवाई के जिस रेस्टोरेंट पे हूँ मैं भी ब्लू हैवन रेस्टोरेंट और यहाँ पर मुझे वेगेटरियन का उप्शन्स कुछ भी ली बला है इसलिए हमने की है स्वीट्स गुलाब जमुन फाइव पीसे एंड दसकुले फाइव पीसेज और वेगेटरियन वालो मेगालने जब आते हो तो बस इसी चीज का ध्यान रंगना है कि यहां पर न यहां वेगेटरियन का उप्शन्स बहुत काम है अभी मैं रेस्टोरेंट पर गाइव एक तो संडे को ना सारा मार्केट बंद रहता है ठीक है खाने को कुछ मिलेगा नहीं और मिलेगा भी तो सिर्फ राइस मिलेगा चिकन पॉर्क, चिकन पॉर्क, चिकन पॉर्क, चिकन पॉर्क तो वेगेटरियन वालों के लिए तो बहुत बड़ी आफ़त है यहां पर तो अभी हम है जोवाई में जोवाई में हम रात को पहुंच चुके थे नाइट में वही रुके थे और जोवाई से थोड़ा आगे आए हैं हम यहां पर है तराशी फॉल और यह हमारा लास्ट स्पोर्ट है कवर करने का और इसके बाद हम सीधे निकलेंगे गोहाटी और कल की हमारी फ्लाइट है तो हमें निकलना पड़ेगा हमारे होम टाउन तो यह है हमारा last spot, तो हम इसे cover करते हैं, देखते हैं यह waterfall कैसा है, बहुत waterfall देखे हैं, बढ़ देखते हैं, यह किस तरीक एगा waterfall है, चलिए, यह जो वाई के हरे बारे खेत हैं, और यहां से यह Trashy Fall का रास्ता जा रहा है, यहां बना रहा है Trashy Fall का रास्ता, और यहां पर ज पारिश की दो तीन बुने टपक रही हैं बोचारे हो रही है और यहां पर यह देखो खेट में ना शायद चावल बोए जा रहे हैं मौनसून सीजर नहीं है तो नाइस त्राशी वाटरफॉल पुल पार करके अच्छा इधर से जाना पड़ेगा यह पुल पार करके वो नीचे पानी आ रहे हैं इस साइड से जाना पड़ेगा हम त्राशी वाटरफॉल के नीचे के एरिय में जा रहे है जहां से वाटरफॉल दिखता है लेकिन त्राशी इसे देखो आप, what a beauty, lush green ground. ए और थराशी फॉल और नीचे से देख ने जा रहे हो, तो कुछ steps हमे नीचे उतरना पड़ेगा. यहां से नीचे उतरना पड़ेगा, टराशी फॉल पो देखने के लिए. यहें है वो फॉल और यहांसे ही फॉल से खेतों में पाने जाता है. यह खेत है यहाँ बाद फेती होती है। सब्होंगे में दफिविया जयाbels अब अच्छा है। चलो नीचे चलते हैं फिर हम इसे देख लैते हैं। कि यह खुशनालले साइब मजैंजके करी सब्सकरिबत यह वर्टरफॉल इदर से यह नीचे जाना पड़ेगा थोड़ा सा और देखने के लिए इसको अभी यहां से थोड़ा अच्छा विउ दिख रहा है इसका तो हम यहीं से ही इसको कैप्चर कर लेते हैं कि ज्यादा नीचे जाएंगे नहीं हम वाव तो भाई अभी अभी सुबह के बच्छु के अच्छे है और हमारा प्लेन अभी उड़ने को तेया रहे है अभी आप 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 याप